पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी कभी स्वामी करपात्री महाराज को खूब मानती थी, पर उनका मान सम्मान करने के बाद भी वह एक बार उनसे किए अपने वादे से मुकर गई। नतीजन स्वामी को आंदोलन का रास्ता अपनाना पड़ा। नौबत साधु संतों और गोरक्षकों पर फायरिंग तक की आई, जिसके बाद संसद के सामने साधुओं की लाशें उठाते हुए करपात्री महाराज ने गांधी को साप दे दिया था। किस्सा 1965 के आसपास का है। देश में गोहत्या बंद कराने और गोरक्षा पर सख्त कानून लाने के लिए विशाल आंदोलन हुआ था। अगले साल संत इसी मांग को लेकर देश की राजधानी नई दिल्ली कूच कर गए थे। यह वह दौर था जब गांधी करपात्री महाराज का खास सम्मान करती थी। हालांकि यह भी कहा जाता है कि वह चुनावी दौर था। बताया जाता है महाराज से इंदिरा ने वादा किया था कि चुनाव जीती तो सारे गोकशी के अड्डों को बंद करा देगी। बाद में वह चुनाव तो जीत गई, पर अपने वादे को लेकर स्पष्ट नजर नहीं आई। तब करपात्री महाराज को सड़क पर आना पड़ा। लाखों साधु संत गोहत्या और गोरक्षा के मुद्दे पर कानून की मांग की। कानून की मांग को लेकर संसद के बाहर धरने पर आ गए। तारीख थी 7 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। करपात्री महाराज के तब साथ रामचंद्र वीर भी थे, जिन्होंने आमरण अनशन का ऐलान किया था। करपात्री महाराज व अन्य के नेतृत्व में जब संत संसद कूच कर रहे थे, तब भारी संख्या में महिलाएं भी थी। संसद के बाहर हरियाणा के करनाल जिले से जनसंघ के तत्कालीन सांसद स्वामी रमेश्वरानंद संतों से बोले कि संसद में घुसे और संसदों को पकड़कर बाहर ले आए, तभी गो हत्या रुकने से जुड़ा कानून बनेगा। बताया जाता है कि इंदिरा गांधी ने इस पूरे घटनाक्रम के बाद फायरिंग के आदेश दे दिए थे। अंधाधुंध गोलियां चलाई गई, जिसमें सैकड़ों साधु संत और गोरक्षकों की जान गई थी। राजधानी में कर्फ्यू लगाने तक की नौबत आ गई थी। कई संत जेलों में बंद कर दिए गए थे। तब गृह मंत्री गुलजारी लाल नंदा थे, जिन्होंने मामले से दुखी होकर इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने खुद को इसके लिए जिम्मेदार बताया था। कहा जाता है कि करपात्री ने तब इंदिरा को साफ दे दिया था कि जैसे उन्होंने साधुओं पर फायरिंग कराई है, ठीक ऐसा ही उनका भी हाल होगा। यह साप उन्होंने संसद भवन के बाहर संतों साधुओं की लाशें उठाते हुए दिया था। वह इस घटना के बाद अवसाद में चले गए थे। गोरखपुर से छपने वाली मासिक पत्रिका कल्याण में इस घटना के बारे में छपा था। पत्रिका में करपात्री महाराज के हवाले से इंदिरा गांधी के लिए छपा था, मुझे इस बात का दुख नहीं कि तूने निर्दोष साधुओं की हत्या कराई, बल्कि तूने गौ हत्या करने वालों को छूट देकर पाप किया है। यह माफी के लायक नहीं है। गोपाष्टमी के दिन ही तेरे वंश का नाश होगा। स्वामी करपात्री महाराज का नाम हरनारायण ओझा था। दीक्षा के बाद उनका नाम हरिंद्रनाथ सरस्वती पड़ा, लेकिन वह मशहूर हुए करपात्री नाम से ही। वह अपनी अंजुली का इस्तेमाल खाने पीने के लिए करते थे, इसलिए वह करपात्री के नाम से प्रसिद्ध हुए।